हेलो एवरीवन, आज हम लेकर के आए हैं बहुत ही आसान तरीके से बनने वाले बेसन की papad की recipe लेकर के। ये papad बहुत ही टेस्टी होते हैं, करारे होते हैं, कुरकुरे होते हैं। खाने में इनका स्वाद lijjat papad जैसा होता है, लेकिन बनाना बहुत ही आसान होता है। तो चलिए इन पापड़ों को बनाना देखते हैं। इस papad को बनाने के लिए मैंने एक कटोरी से थोड़ा सा कम बेसन लिया है। अब जितना कम बेसन है उतना ही हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर। तो यहाँ पे 2 चम्मच डाल रहे हैं और इसको बराबर कर ले रहे हैं। अभी भी थोड़ा सा कम है कटोरी में, तो 1 चम्मच और डाल लेंगे। अब ये देखिए हमारी कटोरी भर गई है, पूरी एक कटोरी ये हो गया है हमारा बेसन कॉर्नफ्लोर। इसको बड़े साइज़ के बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और उसी कटोरी से नाप करके एक कटोरी पानी ले लेंगे। और विस्कर की मदद से चलाते हुए हम इस बेसन का घोल तैयार करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के चलाएंगे तो इसमें लम्स नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे चलिए पानी डालते जाते हैं और चलाते जाते हैं और लम्स फ्री घोल बना के तैयार कर लेते हैं। तो लीजिए पूरी एक कटोरी पानी का यूज़ करते हुए घोल हमारा तैयार है। अब जिस बर्तन में हमें papad बनाना है उसमें से हम छान करके डालेंगे। तो स्ट्रेनर ले लेंगे और इस घोल को छान लेंगे ताकि इसमें थोड़े बहुत जो चंक्स रह जाए वो निकल जाए। और फिर से एक कटोरी पानी लेंगे और ये जो बॉल है जिसमें बेसन का पेस्ट लगा है इसे हम पानी डालते हुए निकाल लेंगे। तो अब तक 2 कटोरी पानी का यूज़ हम कर चुके हैं। अब उसी कटोरी से इसमें हम और पानी डाल रहे हैं। तो यहाँ पे 2 कटोरी डालने के बाद 5 कटोरी पानी का यूज़ और हम कर रहे हैं, यानी टोटल 7 कटोरी पानी। तो ध्यान रखिएगा, 1 कटोरी बेसन कॉर्नफ्लोर के लिए 7 कटोरी पानी का यूज़ हो रहा है। और आधा चम्मच इसमें नमक, 1 चम्मच फूड कलर डालेंगे और आधा चम्मच जीरा। फूड कलर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहिए तो डालिए या फिर स्किप कर दीजिए। यह है कि फूड कलर डालने से कलर बहुत अच्छा आएगा papad का। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और घोल देखिए हमारा कितना पतला है, लेकिन जैसे जैसे पकेगा गाढ़ा हो जाएगा। चलिए इसको रख देते हैं पकने के लिए। अभी शुरुआत में हम फ्लेम को हाई रखेंगे और लगातार चलाते हुए पकाएंगे। फ्लेम को हाई रखने से पानी जल्दी गर्म होगा और उबाल जल्दी आएगा, तो इससे टाइम बचेगा। तो इसको चलाते रहेंगे और पकाते रहेंगे। थोड़ी देर में देखिए पानी गर्म हो गया है, ऊपर से फेन देखिए दिख रहा है। अभी घोल थोड़ा सा पतला ही है, लेकिन जैसे जैसे पकेगा ये गाढ़ा होने लगेगा। लगभग 5 से 7 मिनट बीत गए हैं और अब घोल को देखिए पहले से कितना ज़्यादा थिक हो गया है, लेकिन अभी भी उबाल नहीं आ रहा है। तो हम लगातार चलाते हुए पकाएंगे। लगभग 10 मिनट पकाने के बाद घोल में उबाल आना स्टार्ट हो गया है। जब एक बार घोल में उबाल आ जाए तो फिर इसको लगातार चलाने की ज़रूरत नहीं है, बीच बीच में हम थोड़ा सा छोड़ भी सकते हैं और फिर से चलाते जाएंगे। बस ध्यान रखिएगा नीचे तली में चिपके नहीं। और अब देखिए घोल कितना फ्लफी हो गया है, बिल्कुल झागदार हो गया है। आप इसको चम्मच से चला के देखेंगे बिल्कुल हल्का लगेगा। तो इसको बीच बीच में हम चलाते जा रहे हैं और ये देखिए पहले से ज़्यादा गाढ़ा होता जा रहा है।
इसको उबाल आने के बाद हमें 10 से 15 मिनट तक लगातार चलाते हुए पका लेना है। 10 से 15 मिनट पकने के बाद जब आप कलछी से इसको उठा के देखेंगे तो यहाँ देखिए छोटे छोटे से इसमें बबल्स नज़र आ रहे हैं। जब इस तरह के बबल्स नज़र आने लगे तो समझ जाइए बैटर पक गया है। अब फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे और इसे नीचे उतार के रख देंगे। अभी ये देखिए घोल हमारा बहुत ज़्यादा गर्म है, इसमें बहुत ज़्यादा भाप निकल रही है, तो इसके भी पापड़ नहीं बनेंगे। इसको और बढ़िया फ्लेवर देने के लिए थोड़े से और मसाले डाल रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच अजवाइन और आधा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च डाली है। काली मिर्च डालने से इसमें lijjat papad का स्वाद आता है, तो इसे ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा लगेगा। और लगभग 10 मिनट बीत गए हैं, इसको चलाते हुए हमने ठंडा कर लिया है और ये देखिए पहले से और भी ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। चलिए अब इसके पापड़ बनाने चलते हैं। इन पापड़ों को हमें तेज़ धूप में सुखाना है, तो इसको छत पे लेके आ गए हैं। और अब एक एक चम्मच बैटर को डालते हुए हम हल्का सा फैलाते हुए पापड़ बनाएंगे। बहुत पतला नहीं करना है क्योंकि सूखने के बाद ये बहुत पतले हो जाते हैं, तो थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे। और यहाँ लीजिए सारे पापड़ों को हमने बना लिया है। एक कटोरी बेसन में 50 से भी ज़्यादा पापड़ बनके तैयार हुए हैं। इन पापड़ों को हमें बहुत तेज़ धूप में सुखाना है, तो जिस दिन धूप अच्छी हो उसी दिन इस पापड़ को बनाइएगा। अगर पापड़ जल्दी नहीं सूखते हैं तो इनमें क्रैक पड़ जाते हैं, इसलिए ध्यान रखिएगा। और 4 घंटे बीतने के बाद इन्हें हम पलट दे रहे हैं। बहुत ही आराम से पलट जाते हैं। और दिन भर की धूप लगने के बाद पापड़ हमारे सूख गए हैं। चलिए इन्हें इकट्ठा कर लेते हैं। तो लीजिए हमारे पापड़ बन कर के तैयार हैं स्टोर करने के लिए। अब आप चाहें तो एयरटाइट कंटेनर में भर के रख दीजिए और सालों इस्तेमाल करिए, बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। चलिए इन्हें फ्राई करके देखते हैं। फ्राई करने के लिए ऑयल को अच्छे से हीट करेंगे, उसके बाद फ्लेम को लो कर देंगे और फिर पापड़ फ्राई करेंगे। तो ये देखिए पापड़ हमारे कितने अच्छे से फूल रहे हैं। इन पापड़ों को बनाने के लिए हमने ना तो पापड़ खार का यूज़ किया है, ना सोडा का, और ना तो बेलने का झंझट था। बहुत ही आसान से आप अकेले हैं तभी इन पापड़ों को बना सकते हैं। बस मेज़रमेंट का ध्यान रखते हुए बनाएंगे तो पापड़ बहुत अच्छे बनेंगे। और तेज़ धूप में सुखाइएगा, पापड़ आपके फटेंगे नहीं। पापड़ जैसे ही ऑयल में जा रहे हैं, देखिए इनकी साइज बड़ी हो जा रही है। बहुत ही फूले फूले क्रंची पापड़ बनते हैं। तो अगर आपको besan ke papad पसंद है और आप बिना झंझट के बनाना चाहते हैं, ज़्यादा मेहनत नहीं करना चाहते हैं, तो इस तरह से besan ke papad बना करके देखिए। बहुत ही आसानी से बन जाते हैं, बहुत ही टेस्टी होते हैं, क्रंची करारे होते हैं और खाने में लाजवाब होते हैं। तो नीचे सारे पापड़ों को हमने फ्राई कर लिया है। देखिए कितना प्यारा कलर आया है। बहुत ही अच्छे पापड़ होते हैं। इनको चलिए तोड़ के देख लेते हैं। ये देखिए हाथ से छूते ही कैसे ये टूट जा रहे हैं। बहुत ही सॉफ्ट होते हैं और कुरकुरे तो बहुत ही ज़्यादा होते हैं। ये देखिए तुरंत टूट जा रहे हैं। तो अगली बार इस तरीके से पापड़ बनाइएगा, आप सबको बहुत पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।